नगरपाले करने का भिलाए कि महापौर निरजपाल ने सोमवार को अपने कारेकाल का तीसरा बजट पेश किया। बजट में शहर एवं जनहीत के काम में वित्ती वर्ष दोज़ार चोबीस पचीस में चेसोब बीस करोड इंकामान लाग तीन हजार रुपए व्याय करने का प्रावधान रखा गया है। बजट में राशी प्रावधानित की गई है। वहीं बजट वाचन के बाद निता प्रतिबक्ष भोजरा सिना ने सभी पार्षदों से उनकी भावनाओं को आमंद्रित कर सदन में विस्तरी चर्चा करने की मांग रखी। महापौर ने कहा कि बिना किसी तैयारे के पार्षदों से आने वाले सवाल का ततकाल जवाब दिया जाना संभव नहीं है। लियाजा सभापती ने पार्षदों को लिखित में सवाल देने के साथी जवाब के लिए आगामी 7 मार्च तक के लिए समाने सभा को इस्थागित कर दिया। मैं सदन के समक्ष रखा है इस कारेकाल का और इस बजट में शहर के विकास को लेकर शहर वासियों की जो मूल भूत जरूरते रहते हैं उसका ध्यान रखते हुए आज के इस आधुनिक यूग में कैसे उससे जोड़ा जा सकता है उन सब चीजों को भी समाहित किया गया है ज आप के माध्यम से जो सुविधाएं नगर निगम के द्वारा सहर वासियों को दी जाती हैं सभी सुविधाओं को ओन लाइन और घर से बैठकर उसे जुड़ कर ले सकते हैं चाहिए वो टेक्सपर आना हो सफाई की शिकायत करनी हो पानी की शिकायत करनी हो या बनाने के माध्या निवासी प्रमाने के द्वासी प्रमाइब सारी सुविधाएं उसमें अपना है इस पर काम है बोलता रहे हैं इक भी मौत देंगु से मलेरिया से अभी नहीं हुई है पिछले समय हुई थी उस समय जो केजुल्टीज हुई थी उसका उस समय समय के हिसाब से जो करना चीए था आपदाप्त में दूसरा किया और आने वाले समय के लिए उसकी तैयारी हम लोगों ने करना कुल साथ सो करोड़ आठरा करोड़ का बजट है जिसमें हम लोगों ने सहर के विकास को लेकर महुत सारी सबकुछ विशेश है जो नहीं था उसको हमने रखाई नहीं सारी चीज़ें विशेश इस चहर के लिए खास है तभी इस बजट में देखिए आज बजट पेस्ट नहीं हुआ है बजट को महापौर जी के द्वारा आज बजट भासन अभी बासन पड़ा गया है अभी महापौर जी के द्वारा साथ सो अठारा करोड एक चालीस लाग तिरांबे हजार के विरुद में 620 करोड रुपय के खर्च का अनुमानित बजट पड़ा गया जिसमें 97 करोड रुपया का लगभग 97 करोड नब्बे लाग नब्बे हजार रुपय का लाप का बजट पेस किया गया है मापौर जी के द्वारा पूर्व में भी वास्तिविक्ता से बहुत दूर और आकडों की माया जाल वाला बजट पेस किया गया था कि दो अजार बाइस तेइस के पहले बजट में 712 करोड रुपय का इनके द्वारा एक बजट भासन पड़ा जाता है और जब तेइस चोबिस में वस्तिविक्ता की ओर आते हैं तो वह 403 करोड रुपय का बजट होता है 310 करोड रुपय का अनुमान लगाना एक मापौर ज मिश्यत की शहर के साथ में आकड़ों का खेल है उसी इस तरफे 2023 के भासन में भी अभीवासन में भी उनके द्वारा 685 करोड रुपय का पड़ा जाता है और जब वास्तिविक वजट पेस किया जाता है वान वास्तिविक जब आता है तो लगबख 256 करोड रुपय का अनुम बड़ा करने का कारी है महापवर जी का वास्तिविक बजट और काल्पनिक बजट में 300 करोड का अंतर निश्चित कहीं न कहीं एक मुंगिरी लाल के हसीन सपने हैं जुटे वादे हैं हमने सभापती मौदय से कहा महापवर जी के बजट भासन के दौरान समाप्त होने के बा चिमेदारी बनती है तो आपसे निवेदा ने अद्धिक्ष महुदे कि परतेक पार्शद की भुमिका को बजट में जोड़ा जाए उनके प्रस्ताव को जोड़ा जाए शहर के विकास को लेकर के सभी पार्शद सोचते की मेरा शहर कैसा हो इसको लेकर के सभी पार्शद की अपनी भुमिका होती है उन्हें सुना जाए वाट के विकास को लेकर सुना जाए जिस पर शवापति मौदे जी ने आज बजट अभी भासन के बाद बजट की बैठक को इस्तगित कर उन्हा साथ तारीक को एक बज़े बैठक रखी गई है जिसमें सभी पार्शद अपने प् विकास हो और विश्णु देव साही जी की सरकार के परदेस सरकार के नेत्रित में नगर निगम की सरकार को विकास के लिए जो भी हो सके केंद्री योजनाओं के और राज्य के और नगर निगम के जो भी पारदश्रिता के साथ में विकास होगा तो निश्यत पूरे पारश वाकि उस बैठक में दिखेगी जो बजट बैठक साथ तारीक को रखी गई है उसमें पूरी चर्चा उसमें सभी पार्शदों के दोरा की जाएगी और वास्तविक्ता का बजट परसुद करने की मांग हमारे दोरह पेश किये गए अपने कारकाल के तीसरे बजट पर नेता प बोट